Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. आज के सेशन में देखें स्टूडेंट्स, हमें Types of Deficit करना है। जब बजट बनता है तो कभी-कभी देश के अंदर Deficit आया होता है, कभी-कभी देश के अंदर बैलेंस होता है, कभी-कभी देश के अंदर सरप्लस क्रिएट हो जाता है। तो क्या होता है ये Deficit, क्या होता है सरप्लस, क्या होता है बैलेंस्ड बजट, ये सारी बातें हम लोगों को करनी है और कितने तरीके के deficits होते हैं इन सब चीज़ों के बारे में हमें इस सेशन में डिस्कस करना है। ठीक है, I hope आप लोग इंजॉय कर रहे हैं सेशंस को। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दूं कि parcham classes आप लोगों के लिए SSC जीए का कोर्स लेके आया है, जिसके अंदर complete history, geography, economy, polity, static GK, science सब कुछ कवर होगा। ठीक है, ये हमारी पूरी टीम जिससे आप लोग पहले से ही वाकिफ हैं। ठीक है, आपको parcham classes ऐप का, अ, parcham classes ऐप डाउनलोड कर लेनी है और फिर आप लोग हमारे इन कोर्सेज के अंदर एनरोल कर सकते हैं। अगर आप में से किसी को सिर्फ इकोनॉमी का कोर्स लेना है तो ये SSC इकोनॉमी का स्पेशल कोर्स भी चल रहा है ऐप पे, अगर आप लोग उसमें एनरोल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इस पूरे कोर्स को मैं करवाऊंगी बिल्कुल जीरो से लेके हाई लेवल तक। तो अगर इन दोनों ही बैचेस पे, चाहे इकोनॉमी का कोर्स है चाहे जीए का कोर्स है, अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए then use code Payal ten to get ten percent extra off. तो अपनी क्लास को हम शुरू करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें होने वाली है, Types of Deficit में हमें क्या-क्या पढ़ना है। देखो, हमने बजट का क्लासिफिकेशन पढ़ा था। हम जब बजट बनाते हैं, जब हम घर में बजट बनाते हैं तो कैसे बनता है बजट, ये देखते हैं कि पापा कितना कमा रहे हैं और उस हिसाब से हमें अपनी ज़रूरतें देखनी है कि घर में हम आईफोन लें या हमें लैंडलाइन लगवाना है या हमें छोटू वाला फ़ोन चाहिए, कीपैड वाला। हम कैसे खर्चे करेंगे, it all depends कि हमारे पास कमाई क्या है, हमारे पास रिसिप्ट क्या है। उस रिसिप्ट को, उस कमाई को, उस इनकम को देखते हुए हम लोग अपने घर के खर्चे तय करते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से हम घर में क्या करते हैं कि एक तरफ सारी कमाई जोड़ ली और उसके हिसाब से सारे खर्चे जोड़ लिए। कमाई बहुत अच्छी है तो घर में एक सेंट्रलाइज्ड एसी लगवा लेंगे, इनकम बहुत ज़्यादा है तो हमारे घर के अंदर भी बहुत सारी, अ, तीन चार ऑडीज खड़ी पाएंगी, आपको बड़ी बड़ी बीएमडब्ल्यू गाड़ियाँ खड़ी पाएंगी। ठीक ठाक सा पैसा है तो ठीक है, हम लोग भी ठीक ठाक सिंपल सी एवरेज सी मिडिल क्लास फैमिली वाली गाड़ी ले आएंगे। तो अकॉर्डिंग टू our income हम लोग अपना खर्चा करेंगे। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पे क्या होता है, देश में, देश में भी कमाई होती है, हम लोग टैक्स पे करते हैं, हम लोग बहुत सारे चालान कटवाते हैं खुद के, हम लोग गवर्नमेंट, अ, हॉस्पिटल्स की फीस देते हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस की फीस देते हैं, सरकार की अलग-अलग शेयर चलते हैं, जगह-जगह सरकार ने शेयर खरीदे होते हैं, बहुत सारी ऐसी, अ, कंपनीज हैं जो गवर्नमेंट की खुद की कंपनीज होती है।
रेलवे से, एजुकेशन से, बहुत जगह से सरकार कमाई करती है। वो कौन-कौन सी कमाई होती है, कौन-कौन सी रिसिप्ट होती है, कौन-कौन सी इनकम्स होती है, वो सारी चीज हम लोगों ने बजट में पढ़ी थी जब मैंने आपको बजट करवाया था। ठीक है, अब जो है हमने क्या करना है, उन सभी रिसिप्ट्स को और उन सब एक्सपेंडिचर का एक तालमेल बनाना है। ठीक है, इस क्लास में अपा वो करने वाले हैं। तो अब देखिए क्या होता है बजट के अंदर। तीन केसेस हो सकते हैं। तीन केसेस कौन-कौन से हो सकते हैं स्टूडेंट्स, उसको समझना। पहला केस ये हो सकता है कि आपकी इनकम जो है वो बहुत ज्यादा है और आपका एक्सपेंडिचर जो है वो बहुत कम है। इनकम बहुत ज्यादा है, एक्सपेंडिचर बहुत कम है। इस केस में क्या होगा, हमारा जो बजट बनेगा वो एक सरप्लस बजट होगा। इनकम मान लीजिए 120 है, खर्चा सिर्फ हमने 100 रुपए का किया है, तो हमको 20 रुपए प्रॉफिट हो जाएगा। सरप्लस कितना हो गया, 20 रुपए। इसको क्या कहते हैं, सरप्लस, यानी आधिक्य। अधिकता में है हम, हम सरप्लस में है, अपने पास बहुत सारा पैसा है, सरप्लस आ गया। ठीक है, दूसरा केस क्या हो सकता है कि अगर मेरी इनकम और एक्सपेंडिचर दोनों बराबर है, इनकम और एक्सपेंडिचर, ये भी 120 था, ये भी 120 है, तो इसको मैं क्या कहूंगी, मेरा जो बजट है वो एक बैलेंस्ड बजट है। क्या है वो? वो एक बैलेंस्ड बजट है, वो एक संतुलित बजट है, क्योंकि ना मुझे लॉस हो रहा ना मुझे प्रॉफिट हो रहा। तीसरा केस क्या हो सकता है कि मेरी इनकम तो बहुत कम है और मेरा एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा है। इनकम बहुत कम है और मेरा एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा है। जैसे मेरी इनकम मान लीजिए 100 रुपीज है और एक्सपेंडिचर 120 रुपीज है, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी। यानी मुझे क्या हो गया, हमारे देश को क्या हो गया, घाटा हो गया। हमारे देश को क्या हो गया, Deficit हो गया। हमारे देश को Deficit हो गया, घाटा हो गया है। और क्या कहेंगे कि भारत के अंदर एक Deficit बजट बना है। Deficit बजट शब्द आते ही क्या आ जाएगा दिमाग में कि देश के अंदर कमाई तो कम हुई है, खर्चा कहीं ना कहीं ज्यादा हुआ है। अब ये deficits को हर सरकार चाहती है कम करे, हर सरकार चाहती है घाटा कम से कम दिखाई दे किताबों में, हर सरकार चाहती है कि हम लोगों को जो Deficit है वो जनता की नजरों में जो है वो कम से कम दिखाना है। तो इस Deficit के बहुत सारे types बना रखे हैं, अलग-अलग तरीके से deficits को निकालते हैं जो आपको अलग-अलग आंकड़े बताता है अलग-अलग जायजे के लिए। ठीक है, आप क्या करते हैं, कितने तरीके के deficits होते हैं, अब हम उनको देखते हैं। ठीक, सबसे पहले एक बार आप लोग क्या देख लेंगे कि हमारे पास रिसिप्ट्स कौन-कौन से होते हैं और एक्सपेंडिचर कौन-कौन से होते हैं। मैंने आपको बताया था रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर टैक्स और नॉन टैक्स की कमाई थी। नॉन टैक्स में जो भी हमारे ऊपर पेनल्टी लगता है, पीएसयू का प्रॉफिट, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी एक बार क्लासिफिकेशन ऑफ बजट नाम का जो टॉपिक है पहले उसको देख लेना, उसके बाद आपको ये deficits और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, जो बच्चा डायरेक्टली इस क्लास पे आ रहा है उसको ये समझ नहीं आएगा, पहले क्लासिफिकेशन ऑफ बजट वाली वीडियो देखना जिसके अंदर आपको ये सब पता लगेगा कि कैपिटल रिसिप्ट क्या होता है, रेवेन्यू रिसिप्ट क्या होता है। तो कैपिटल रिसिप्ट में क्या-क्या चीजें आएंगी, लोन और डिसइन्वेस्टमेंट। रेवेन्यू रिसिप्ट में क्या आएगा वो हमने देखा था।
ऐसे ही फिर एक्सपेंडिचर हमने देखा था, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में क्या क्या आता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर में क्या क्या आता है, ये सब चीजें हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ बजट आपको इसी प्लेलिस्ट के अंदर वो वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या देखने हैं कि कितने तरीके के Deficit होते हैं। यहाँ पे आपको चार तरीके के deficits दिखाई दे रहे हैं। ये चारों तरीके के deficits कैसे निकलते हैं इसको एक बार देख लेते हैं। देखो हमने क्या देखा था, सबसे पहले तो ये देखते हैं हम कि बजटरी Deficit क्या होता है। सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया कि बजटरी Deficit क्या होता है। Deficit का पहला प्रकार बजटरी Deficit, जिसको कहते हैं बजटीय घाटा। हिंदी वाले एस्पिरेंट्स कहेंगे इसको बजटीय घाटा। अब मैंने शब्द यूज किया है Deficit, इस शब्द से ही आपको यह पता लग गया कि एक्सपेंडिचर तो ज्यादा है और इनकम कम है। तो यहां पे मैंने क्या कह दिया कि मेरा जो एक्सपेंडिचर है वो तो ज्यादा है, एक्सपेंडिचर ज्यादा है, यानी मुझे एक्सपेंडिचर में से कुछ माइनस करना है। क्या माइनस करनी है? मेरी रिसिप्ट, मेरी कमाई, मेरी इनकम। कौन से एक्सपेंडिचर में से? मैं कह रही हूं बजटीय घाटा, बजट का Deficit, यानी मैं टोटल एक्सपेंडिचर में से मैं टोटल रिसिप्ट जो है वो माइनस कर दूंगी। टोटल एक्सपेंडिचर में से टोटल रिसिप्ट माइनस कर दूंगी, इसको कहते हैं बजटरी Deficit. जो आंसर आएगा उसको हम क्या कहेंगे? ये बजटीय घाटा है, ये बजटरी Deficit है। क्या मतलब हुआ इसको समझिए। जैसे ये आपका बजट, बजट के मैंने दो हिस्से बांटे थे, एक तरफ हम सारी रिसिप्ट जोड़ लेते हैं, एक तरफ हम सारा एक्सपेंडिचर जोड़ लेते हैं, खर्चा जोड़ लेते हैं। रिसिप्ट दो तरीके की बताई थी, रेवेन्यू रिसिप्ट और कैपिटल रिसिप्ट। रेवेन्यू रिसिप्ट और कैपिटल रिसिप्ट। ऐसे ही एक्सपेंडिचर दो तरीके का बताया था, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये चीजें हम लोगों ने पढ़ी थी। अब मान लीजिए यहां पे आपको रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर कितनी कमाई हुई, हंड्रेड रुपीज की कमाई हो गई। कैपिटल रिसिप्ट में कितनी कमाई हुई, फिफ्टी रुपीज की कमाई यहां हो गई। तो मेरा टोटल रिसिप्ट कितना आ गया स्टूडेंट्स? मेरा टोटल रिसिप्ट आ गया वन फिफ्टी रुपीज। कितना आ गया? वन फिफ्टी रुपीज। अब मान लीजिए भारत देश का, भारत देश का रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना हुआ है, मान लीजिए टू हंड्रेड रुपीज का रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हुआ है, ठीक है। कैपिटल एक्सपेंडिचर कितने का हुआ है, मान लीजिए हंड्रेड रुपीज का कैपिटल एक्सपेंडिचर हुआ है। तो मेरा टोटल जो एक्सपेंडिचर है वो कितना आ गया, टोटल एक्सपेंडिचर आ गया थ्री हंड्रेड रुपीज का। Two hundred plus hundred, three hundred rupees का एक्सपेंडिचर आ गया। अब मुझे किसी ने ये कह दिया कि आप बजट Deficit निकालें, मुझे फॉर्मूला पता है, टोटल एक्सपेंडिचर कितना हो गया थ्री हंड्रेड रुपीज का, टोटल रिसिप्ट कितनी हो गई वन फिफ्टी रुपीज की, तो आंसर क्या आ गया वन फिफ्टी रुपीज। ये आपका बजटरी Deficit निकल आया, ठीक है, ये आपका बजटरी Deficit निकल आया। अब हम अगले Deficit की तरफ चलते हैं जिसको कहते हैं रेवेन्यू Deficit, जिसको क्या कहा जाता है, रेवेन्यू Deficit.
ये रेवेन्यू Deficit क्या होता है? रेवेन्यू Deficit होता है स्टूडेंट्स, अब फिर से मैं क्या कह रही हूं कि Deficit का मतलब क्या हो गया, एक्सपेंडिचर माइनस रिसिप्ट। भाई Deficit है तो ऑब्वियस ही चीज है, एक्सपेंडिचर ज्यादा है और कमाई कम है, तभी उसको ही हम Deficit कह रहे हैं। तो एक्सपेंडिचर माइनस रिसिप्ट, कौन सा एक्सपेंडिचर, हम किसकी बात कर रहे हैं, रेवेन्यू Deficit की बात कर रहे हैं। तो एक्सपेंडिचर भी हम कौन सा लेंगे, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। कौन सा लेंगे, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। और रिसिप्ट की हम बात कर रहे हैं तो कौन सा लेंगे, रेवेन्यू रिसिप्ट बात, रेवेन्यू रिसिप्ट जो है वो हमें रिसिप्ट में लेना है, ठीक है। अब जो हमने पीछे समझा था, जो हमने पीछे अभी देखा था, अब आप देखो कि रेवेन्यू रिसिप्ट कितना है, हंड्रेड रुपीज का। रेवेन्यू रिसिप्ट कितना है, हंड्रेड रुपीज का। मैं यहां पे पुट कर दूंगी, रेवेन्यू रिसिप्ट मैंने हंड्रेड रुपीज पुट कर दिया, ठीक है। अब देखिए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है टू हंड्रेड रुपीज का, मैं यहां पे इसको पुट कर दूंगी। तो यहां से मुझे जो रेवेन्यू Deficit मिला वो कितना मिला, हंड्रेड रुपीज का। यहां पे हम कैपिटल का हिस्सा नहीं ले रहे, हम सिर्फ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में से रेवेन्यू रिसिप्ट माइनस करके देख रहे हैं। जो आंसर आया है अपने अकॉर्डिंग, अपने एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग कितना आ गया, हंड्रेड रुपीज। यहां से आपको क्या समझ आया कि जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो तो ज्यादा हो रहा है। अब देख लीजिए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ज्यादा है, इसका मतलब क्या है, सरकार कहां कहां खर्चा ज्यादा कर रही है, सरकार आपको पेंशन ज्यादा दे रही है, सरकार ग्रांट्स ज्यादा बांट रही है, सरकार सब्सिडीज ज्यादा दे रही है, सरकार इंटरेस्ट पे ज्यादा कर रही है, भाई लोन ले रखा था इंटरेस्ट ज्यादा देना पड़ रहा है, मतलब सरकार आप लोगों को तो दे रही है, पेंशन है, सब्सिडीज है, लेकिन रेवेन्यू एक्सपेंड रिसिप्ट यानी कि आप लोग सरकार को टैक्स नहीं पे कर रहे हो, आप लोग सरकार के, सरकार को ये पीएसयू का प्रॉफिट नहीं हो रहा है, सरकार को पेनल्टी का पूरा भुगतान नहीं मिल रहा है, सरकार को ग्रांट रिसीव नहीं हो रहे हैं, सरकार को इंटरेस्ट मिल कम रहा है, कंपेयर टू इंटरेस्ट पे ज्यादा कर रही है गवर्नमेंट, कम मतलब रिसीव कम हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें यहां से यह पता लगता है कि गवर्नमेंट जो है वो खर्चा तो ज्यादा कर रही है आप लोगों के ऊपर, पेंशन पे, सब्सिडी पे, लेकिन बदले में आप गवर्नमेंट को टैक्स नहीं दे रहे हो, बदले में आप गवर्नमेंट को इनकम जनरेट करके नहीं दे रहे हो। तो ये क्या होता है, ये हमने क्या निकाला, हम लोगों से कैलकुलेट हो गया ये रेवेन्यू Deficit, ठीक है। इसके बाद रेवेन्यू Deficit के बाद अगला जो Deficit होता है उसको हम क्या कहते हैं, फिस्कल Deficit. उसको हम क्या कहते हैं, वित्तीय घाटा यानी फिस्कल Deficit. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Deficit होता है स्टूडेंट्स, पेपर में सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला Deficit है। ये रेवेन्यू फिस्कल Deficit कैसे निकालते हैं, इसका फॉर्मूला होता है टोटल एक्सपेंडिचर, टोटल एक्सपेंडिचर, ठीक है, minus total non borrowing receipt, minus total non borrowing receipt. क्या मतलब हुआ इसका, इसको समझिए। टोटल नॉन बोरोइंग रिसिप्ट, इसका मतलब क्या हुआ, इसको समझिए बिल्कुल ध्यान से। मान लीजिए आपका घर है, ठीक है, आपका घर है, आप इस घर में रह रहे हैं, ठीक है, आपने क्या किया, आपने मान लीजिए 500 रुपीज का खर्चा कर दिया। आपका खर्च कितना हो गया, आपका खर्च यानी आपका एक्सपेंडिचर कितना हो गया, 500 रुपीज का आपका एक्सपेंडिचर हो गया। अब आप इस 500 रुपीज को पूरा करने के लिए, कंपनसेट करने के लिए अपनी सारी कमाई जोड़ देते हो। आपको पता लगा कि मेरी कमाई 100 रुपीज यहां से पूरे हो गए। फिर आपने क्या किया, आपने अपने आ, मतलब 100 रुपए जो है वो आपकी कमाई हो गई, मतलब आपके पास कितने रुपए थे, 100 रुपीज थे। अब आपने क्या देखा, यार मैं ना मेरी दुकान भी बेच देता हूं, मैं मेरे मकान बेच देता हूं, क्योंकि मुझे 500 रुपए जो है वो पूरे करने हैं। अब आपने 300 रुपए की अपनी मकान और अपने दुकान जो है, शॉप्स जो है वो बेच दिए, अपनी प्रॉपर्टी जो है वो बेच दी, अपनी प्रॉपर्टी जो है वो बेच दी, ठीक है, समझ रहे हो बात को। 100 रुपए आपकी कमाई थी, आपके ऑफिस से आपको सैलरी मिली थी, ठीक, आपकी सैलरी थी 100 रुपीज। अब आपने प्रॉपर्टीज बेच दी, प्रॉपर्टीज बेच दी। अब इंसान इससे ज्यादा क्या कर सकता है, प्रॉपर्टी बिक गई, कोई बात नहीं, कितने रुपए इकट्ठे हो गए, 400 रुपए इकट्ठे हो गए, हमें चाहिए कितने, 500। अब जब सारा साम दाम दंड भेद सब लगा लिया आपने और पूरी कमाई आप अब भी नहीं कर पा रहे हो 500 रुपए जितनी, अब आपको लास्ट में याद आएगी यार अब तो उधार लेना ही पड़ेगा, अब तो हमें किसी ना किसी से लोन लेना ही पड़ेगा, किसी ना किसी से उधार लेना ही पड़ेगा। कितना उधार लेना पड़ेगा खुद बताओ मुझे। इस 500 रुपए तक पहुंचने के लिए आपको कितना उधार लेना पड़ेगा, 100 रुपीज का उधार लेना पड़ेगा, 100 रुपीज आपको बोरो करने पड़ेंगे। बस इसी को ही, इस बोरोइंग को कैलकुलेट करना ही क्या होता है, इस बोरोइंग को ही कैलकुलेट करना फिस्कल Deficit होता है। भाई मान लीजिए गवर्नमेंट ने 5000 रुपीज जो है वो एक्सपेंडिचर कर दिए, मेरा टोटल एक्सपेंडिचर कितना आ गया, 5000 रुपीज आ गया। मान लो गवर्नमेंट ने 5000 रुपए खर्चे कर दिए। अब गवर्नमेंट ने टैक्स से, नॉन टैक्स से, चालान से, पीएसयू के प्रॉफिट से, शेयरों से जितनी कमाई कर सकते था गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने सारी कमाई कर ली और कमाई हुई मान लीजिए 4500 रुपीस की सरकार को इनकम हुई है हर तरीके से। अभी सरकार ने उधार नहीं लिया है किसी से, किसी से भी उधार नहीं लिया है, उधार लास्ट में लेते हैं, जब सारे कारनामे, सारे दरवाजे बंद हो गए फिर लास्ट में उधार के लिए चलेंगे। तो जो ये आंसर आया, हमें पता लगा कि हमें कितना नीड है बोरो करने का, हमें 500 रुपए की नीड है बोरो करने की, हमें 500 रुपए की नीड है बोरो करने की। मतलब इस 4500 रुपए में, इस 4500 में मैंने कोई बोरोइंग की रिसिप्ट नहीं जोड़ी है, मैंने उधार नहीं जोड़ी अभी, इसीलिए मैंने यहां क्या लिखा, टोटल नॉन बोरोइंग रिसिप्ट, मतलब जो चीज मुझे बोरो में नहीं मिला बाकी सब चीजें जो है मैंने ऐड कर ली। यहां से मुझे क्या पता लगा, 500 रुपीज मुझे बोरो करने हैं और यही 500 रुपीज जो है वो फिस्कल Deficit कहलाया। कैसे निकाला, मैंने मेरा सारा खर्चा जोड़ दिया, मेरा सारा खर्चा आ गया 5000 रुपीज का।
अब मैं मकान बेच दी, प्रॉपर्टी बेच दी, सरकार ने अपनी बहुत सारी कंपनीज बेच दी, डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया, सब कुछ कर लिया, टैक्स से कमाई, नॉन टैक्स से कमाई, शेयरों से कमाई, जितना कर सकते थे उतना कर लिया और सब कुछ करके 4500 रुपीज प्राप्त कर सके। बचा कितना? 500 रुपीज। अब गवर्नमेंट को पता लग गया अरे 500 रुपीज तो हमको बोरो ही करना पड़ेगा, और ये जो बोरो का आंसर आया दिस इज फिस्कल Deficit. मतलब हम क्या कह सकते हैं, fiscal deficit is equals to government borrowing. और भारत सरकार ने कसम खाई थी कि हम इसको कम करेंगे, लेकिन नहीं हो रहा है, धीरे धीरे कर रहे हैं, बट जितना सोचा था उतना तेजी से ये कम नहीं हो रहा है। इसको कहते हैं फिस्कल Deficit. समझ आ गया फिस्कल Deficit क्या होता है? एक बार हम स्लाइड्स में देख लेते हैं फिस्कल Deficit कैसे निकालेंगे। देखो भाई, एक्सपेंडिचर मान लो हर तरीके का एक्सपेंडिचर हमने जोड़ दिया, यहाँ पे, यहाँ से ये एक्सपेंडिचर है मान लो, मान लीजिए 2500 रुपए का, ठीक है, और ये एक्सपेंडिचर भी है 2500 रुपए का, तो टोटल एक्सपेंडिचर कितना हो गया स्टूडेंट, 5000 रुपए जो है वो टोटल एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है। टोटल एक्सपेंडिचर कितना हो गया, 5000 रुपए का टोटल एक्सपेंडिचर हो गया। अब जब 5000 रुपए का टोटल एक्सपेंडिचर हो गया, अब देखो कमाई जोड़ते हैं। यहां से मान लो टैक्स से आप लोगों ने 2000 रुपए कमा लिए, 2000 रुपए टैक्स से कमा लिए। इन सब चीजों से मान लीजिए सरकार ने 1000 रुपीज कमा लिए, कितने रुपीज कमा लिए, 1000 रुपीज। तो टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट कितनी हो गई, 3000 रुपए यहां से मिल गए। अब सरकार अपनी प्रॉपर्टी बेचने पे आएगी, डिसइन्वेस्टमेंट करने पे आएगी, ठीक है। पता लगा, पता लगा कि 1500 रुपीज का आप लोगों ने डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया, ठीक है। यहां से कितने रुपए आ गए, यहां से आ गए अपने 1500 रुपीज, ठीक। यानी कि टोटल कितने रुपए रिसिप्ट हो गए हैं, 4500 रुपीज अभी तक अपना रिसिप्ट हो गया है। खर्चा कितना हुआ था, 5000 रुपए का। मैंने कोई लोन अभी रिसीव नहीं किया क्योंकि मुझे पता ही नहीं लोन कितने का लेना है। अब मैं कैलकुलेट करूंगी मुझे कितने का लोन चाहिए, 5000 माइनस 4500, यानी मुझे पता लगा मुझे 500 रुपए का लोन चाहिए, तो लोन रिसीव्ड कितना हो गया स्टूडेंट्स, 500 रुपए जो है वो लोन रिसीव्ड हो गया। इसी को ही फिस्कल Deficit हमने कह दिया कि 500 रुपए फिस्कल Deficit आ गया। क्लियर हो गई यहां तक बात, ठीक है। तो ये होता है फिस्कल Deficit. एक बार स्लाइड्स में देख लेंगे। रेवेन्यू Deficit कैसे निकाला था हमने, revenue expenditure minus revenue receipt, आसान था। फिस्कल Deficit कैसे निकाल रहे हैं, total expenditure minus total non borrowing receipt, इसमें बोरो नहीं इंक्लूड करेंगे, यानी फिस्कल Deficit किसके इक्वल आ गया, बोरोइंग को ही हम फिस्कल Deficit कहते हैं। Now next is primary deficit कैसे निकालते हैं। अब मान लीजिए भाई जो ये फिस्कल Deficit है ये कितना आ गया अपना, 500 रुपीज जो है वो फिस्कल Deficit आ गया, 500 रुपीज फिस्कल Deficit आ गया। अब गवर्नमेंट को ऐसा लगा यार ये तो बड़ा मोटा आंकड़ा आ गया, 500 रुपए उधार लेना पड़ेगा, इतना सारा उधार लेना पड़ेगा। कैसे ना कैसा करके हम कुछ और फॉर्मूलाज बनाते हैं और इसको, इस Deficit को हमें कल कम दिखाना है। तो गवर्नमेंट ने सोचा मैं और क्या कट कर सकता हूं इस Deficit के आंकड़े को, इसको डाटा को कम करने के लिए मैं और क्या कर सकता हूं। गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने कहा एक प्राइमरी Deficit नाम की चीज निकालिए। प्राइमरी Deficit नाम का एक न्यू फॉर्मूला जो है वो बनाया गया। इसके अंदर क्या कहा, जितना भी फिस्कल Deficit है उसमें से इंटरेस्ट जो हमको पे करना पड़ता है उसको माइनस कर दो। हमने कहा क्यों भाई ऐसा क्यों, इंटरेस्ट पेमेंट आप क्यों माइनस कर रहे हो? अब इस बात को समझते हैं। मान लीजिए मैंने आप लोगों से, मैंने आप लोगों से फर्स्ट ऑफ जैन 2022 को आप लोगों से मैंने 100 रुपीज उधार लिए थे, 100 रुपीज उधार लिए थे 1 जनवरी 2022 को, ठीक है। अब तुमने कहा कि मैडम फरवरी से ना, फरवरी 2022 से आपको 20 रुपीज इंटरेस्ट देना पड़ेगा, 20 रुपीज ब्याज देना पड़ेगा आपको, हमें, हम उधार तो दे देंगे लेकिन इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है जी, इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब उसके बाद क्या हुआ, इंटरेस्ट तो हम दे देंगे। अब फरवरी की मैं अपनी इनकम जोड़ रही थी घर पे मेरी मदर के साथ। मैंने कहा मम्मी इस महीने मैंने 500 रुपए कमाए हैं, लेकिन आप ऐसा समझो मम्मा मैंने तो 480 ही कमाए हैं। मेरी मम्मी बोली क्यों भाई ऐसा क्यों, 500 कमाए 500 लिखना, 480 क्यों लिख रही है? मैंने कहा नहीं नहीं, इसमें से जो ये 20 रुपए है ना ये तो मुझे इनको इंटरेस्ट वाले देने हैं। मम्मा ने कहा कौन से इंटरेस्ट? मैंने कहा वो जो पिछले महीने लिए थे, इस बार का कोई घाटा नहीं है मेरा, ये तो पिछली बार का घाटा था जो मैंने लिया था। समझ रहे हो? यानी जो इंटरेस्ट हम पे करते हैं वो तो प्रीवियस के जो हमने लोन ले रखे हैं उसका ही तो ब्याज दोगे। आज लोन लिया है आज ही थोड़ा ना ब्याज दोगे। जो हम इंटरेस्ट देते हैं वो तो फ्यूचर डेट में देते हैं पिछले वाले लोन का। तो ऐसे ही भारत सरकार बोली, भारत सरकार ने क्या कहा कि आप घाटा निकाल रहे हो 2022-23 का, फिस्कल Deficit निकाल रहे हो 2022-23 का, लेकिन जो इंटरेस्ट पेमेंट हम करते हैं ये तो 21-22 के लोन का करते हैं, तो आप इसको माइनस करके देखो, ये 500 रुपए कह रहे हो ना आप, तो इसमें से 40 रुपए तो जो है वो हमने इंटरेस्ट पेमेंट किए हैं जो पिछले साल का खर्चा था उस पर हम लोगों ने लोन लिया है, ठीक है, इसको आज की घाटे में मत गिनो। तो यहां से क्या आ गया कि 460 रुपीज ही हमारा प्राइमरी Deficit इस तरीके से निकल आया कि जो इंटरेस्ट पेमेंट हम करते हैं उसको माइनस करके देखते हैं, ऐसे प्राइमरी Deficit निकलता है, ठीक है। अब प्राइमरी Deficit के बाद जो अगला Deficit है, एक बार स्लाइड्स के बाद, अ, उसमें देख लेते हैं हम कैसे निकला। Fiscal deficit minus interest payment to other, जो हमने इंटरेस्ट की पेमेंट करनी पड़ी। अगला है इफेक्टिव रेवेन्यू Deficit क्या होता है। Effective revenue deficit, effective revenue deficit समझो इसको, इसमें क्या होता है। इसका फॉर्मूला होता है students, revenue deficit, revenue deficit minus grant given to other, grants given to other for, for capital generation, for capital generation.
अब देखो ये कैसे निकलता है। ये है मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट, यहाँ है सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया, गुजरात गवर्नमेंट को, गुजरात गवर्नमेंट को 200 रुपीस दे दिए कि ये हम आपको ग्रांट देते हैं और आप इन 200 रुपए से सड़क बना लेना, रोड बना लेना। क्या बना लेना? रोड बना लेना, ठीक है, सड़कें बना लेना, रोड बना लेना। तो अब एक बात को समझना, हम क्या निकाल रहे हैं? Effective revenue deficit. अब रेवेन्यू Deficit में से हमने वो ग्रांट माइनस कर दिया जिससे कैपिटल जनरेशन हो रही है, जिससे कुछ ना कुछ संपत्ति बन रही है। हमने कैपिटल जनरेशन वाला ग्रांट क्यों माइनस किया? बिकॉज कैपिटल जनरेशन का जो खर्चा होता है वो तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में होता है। दो तरीके के एक्सपेंडिचर पड़े थे ना, revenue expenditure and capital expenditure. Capital expenditure कौन सा था? जिसके अंदर कुछ एसेट क्रिएट होता है, जैसे सड़कों का बनना, जैसे हॉस्पिटल बनना, पुल बनना, ब्रिज बनना, इस तरीके के जो होते हैं इनको तो कहते हैं हम कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन होता है? जिसमें कोई एसेट नहीं बनता, जिसमें एसेट नहीं बनता। तो भारत सरकार ने क्या कहा कि जो पैसा हम गुजरात की सरकार को दे रहे हैं सड़कें बनवाने के लिए, उससे देश के अंदर पूंजी बन रही है, उससे देश के अंदर एसेट बन रहा है, उससे देश के अंदर कैपिटल जनरेशन हो रहा है, आप उसको रेवेन्यू Deficit में कैसे गिन सकते हो? तो रेवेन्यू Deficit में से ग्रांट, वो वाला ग्रांट माइनस कर दो जिससे कहीं पे कैपिटल जनरेशन हो रहा है भारत में। तो जो कैपिटल जनरेशन वाला ग्रांट हम दूसरे देशों को, दूसरे राज्यों को देते हैं, वो माइनस करके देखते हैं, जो आंसर आएगा उसको इफेक्टिव रेवेन्यू Deficit कहते हैं। जैसे रेवेन्यू Deficit आ गया हंड्रेड रुपीज, उसमें से मान लीजिए बीस रुपए किसी को दिए हैं, किसी सरकार को, किसी राज्य सरकार को, कि तुम अपने यहाँ पे पुल बना लो, अपने यहाँ पे सड़कें बना लो, अपने यहाँ पे हॉस्पिटल्स बना लो, वो वाला पैसा इसमें से माइनस कर देंगे, जो आंसर आएगा that will be effective revenue deficit. I hope ये Types of Deficit आपको समझ आ गए हैं। अब एक बार इनके एमसीक्यूज हम कर लेते हैं कि कितने, कैसे कैसे क्या होता है। देखो, which of the following is the definition of a budget deficit? Budget deficit का क्या इसमें से डेफिनेशन होगा? Excess of total expenditure over the total receipt minus interest payment. Interest payment हमने इसमें हटाई नहीं थी, वो तो प्राइमरी Deficit था। Excess of total expenditure over the total receipt minus borrowing, borrowing का तो कोई पंगा ही नहीं था, वो तो फिस्कल Deficit था। Excess of the revenue expenditure over revenue receipt, revenue expenditure minus revenue receipt, ये तो रेवेन्यू Deficit निकालते थे। Excess of total expenditure over total receipt, ये होता है budgetary deficit. Total expenditure minus total receipt is equal to budgetary deficit. Answer क्या आ जाएगा? डी। ठीक है, इसके बाद question number two, which of the following is a development that can occur as a result of deficit financing? अब देखो स्टूडेंट्स, ये एक शब्द आया Deficit फाइनेंसिंग।
अब जितना भी घाटा सरकार को होता है, जितना भी नुकसान सरकार को हो रहा है, जितना भी Deficit गवर्नमेंट को होता है, उस Deficit को पूरा करना होता है। किस किस तरीके से सरकार पूरा करती है? लोन लेके पूरा करती है। अब लोन भी ना मिल रहा हो, बहुत सारा लोन भी हमें ना मिला हो, तो हम न्यू करेंसी प्रिंट करेंगे। न्यू करेंसी प्रिंट करते हैं अपने देश में। आरबीआई ये न्यू करेंसी प्रिंट करके, आरबीआई करेंसी प्रिंट करेगा, ये न्यू करेंसी प्रिंट करके आरबीआई इस न्यू करेंसी को प्रिंट करके सरकार को उधार दे देती है, सरकार को लोन दे देती है कि ठीक है आप ये लोन के रूप में हमसे ले लीजिए, हमने न्यू करेंसी आपके लिए प्रिंट कर दी। अब सरकार लोन लेके उससे क्या करेगी, देश में ही तो खर्चेगी उसको। यानी इससे क्या हो रहा है कि न्यू न्यू करेंसी जो है वो मार्केट में आ रही है, न्यू करेंसी मार्केट में आ रही है। अब न्यू करेंसी मार्केट में आ रही है तो उससे बहुत ज्यादा महंगाई बढ़ जाएगी, क्योंकि ज्यादा पैसा हो गया मार्केट में, ज्यादा पैसा हो गया तो ज्यादा डिमांड होगी, ज्यादा डिमांड होगी तो ज्यादा महंगाई हो जाएगी। तो Deficit फाइनेंसिंग क्या होता है? To finance the deficit. Deficit को फाइनेंस करने के लिए सरकार जितने भी इनिशिएटिव्स लेती है उसको हम Deficit फाइनेंसिंग कहते हैं। नया लोन लेना, नई करेंसी प्रिंट करवाना, इससे इन्फ्लेशन भी बढ़ता है। ठीक है, तो अब देखते हैं the rise in inflation within the economy, बिल्कुल सही बात है, ये सही है। It improvement in money supply, money supply बढ़ेगी, सही बात है, क्योंकि नई करेंसी प्रिंट हो रही है, मार्केट में पैसा आएगा। The increase in government debt, सरकार के लोन पर बढ़ोतरी होगी, बिल्कुल सही बात है। आरबीआई नई करेंसी प्रिंट करके सरकार को लोन ही देती है तो गवर्नमेंट का कर्जा भी बढ़ेगा। तो आंसर क्या आ जाएगा? D, all of the above. ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है? What can be said about fiscal deficit. Fiscal deficit के बारे में क्या कहा जा सकता है? क्या होता है fiscal deficit? Interest payment, borrowing, borrowing minus interest payment, interest payment minus borrowing. क्या होता है? मैंने बताया था फिस्कल Deficit क्या होता है, बोरोइंग होता है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, what is referred to as primary deficit? Interest payment, borrowing, both interest payment and borrowing, borrowing minus interest payment. आपको बताना है प्राइमरी Deficit के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट शब्द क्या पड़ा है हमने, किसको माइनस करें कि हम लोगों को प्राइमरी Deficit मिलता है। ठीक है, आपको बताना है इसका आंसर कमेंट सेक्शन में। मैं इंतजार करूंगी आपके कमेंट्स का और मैं देखूंगी कि कौन-कौन स्टूडेंट्स जो है वो इसको पढ़ रहा है, समझ रहा है, कमेंट कर रहा है। ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये टॉपिक जो है वो क्लियर हो गया है। Thank you so much, take care, bye bye.